Hello friends, welcome to my YouTube channel cook cooking. आज हम बनाएंगे बिल्कुल हलवाई स्टाइल Aloo Gobhi ki sabji. तो फ्रेंड्स, आलू गोभी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने fool Gobhi ली है 200 ग्राम। इसको मैंने अच्छी तरह से वॉश करके चॉप किया हुआ है। और एक मैंने badi size patato लिया है, इसको भी मैंने अच्छी तरह से वॉश करके चॉप कर लिया है। तो फ्रेंड्स, अब हम fool Gobhi और patato को फ्राई करेंगे। सबसे पहले हम कढ़ाई में तेल लेंगे, Oil को हल्का सा गर्म करेंगे और उसमें fool Gobhi डाल देंगे। fool Gobhi को हमने अच्छी तरह से पकाना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपने ये ध्यान ज़रूर रखना है कि आपकी जो fool Gobhi है वो 75% तक फ्राई होते हुए पक जाए। और अब इसी Oil में हम patato को फ्राई करेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने अच्छी तरह से patato को फ्राई करना है ताकि इनका जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। आप देख सकते हो हमारे जो patato हैं वो पकना शुरू हो चुके हैं, हल्का सा ब्राउन होना स्टार्ट हो चुके हैं। तो अब हम इनको निकाल लेंगे एक प्लेट में। इसी Oil में डालेंगे एक चम्मच जीरा, साथ ही में डाल देंगे क्रश किया हुआ अदरक और लहसुन। यहाँ पे फ्रेंड्स मैं अदरक और लहसुन को क्रश करके डाल रही हूँ, इसका पेस्ट नहीं डाल रही हूँ, क्योंकि अगर आप क्रश करके डालोगे तो आपकी सब्ज़ी में अदरक और लहसुन का स्वाद जो है बहुत ही बढ़िया आएगा। तो अब हम डाल देंगे क्रश किया हुआ प्याज। प्याज को अच्छी तरह से हमने ब्राउन करना है। इसी के साथ हमने साथ में ही इसके हरी मिर्च डाल देनी है। हरी मिर्च को भी अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है ताकि इसकी जो कड़वाहट है वो ख़त्म हो जाए। रफ चॉप किया हुआ Tamatar डाल देंगे और Tamatar को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे प्याज में और चलाते हुए तड़के को 1 से 2 मिनट तक हम पकाएंगे। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे, आधा चम्मच Garam masala डालेंगे, आधा चम्मच Haldi powder डाल देंगे और 1 चम्मच देगी मिर्च पाउडर डाल देंगे और तड़के को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। मसालों को अच्छी तरह से पकाएंगे तड़के के साथ और साथ ही में इसके फ्राई की हुई गोभी और patato डाल देंगे और अच्छी तरह से मिक्स करते हुए 1 से 2 मिनट तक हम इसे चलाते हुए पकाएंगे।
तो फ्रेंड्स, अगर आप इस तरीके से Aloo Gobhi ki sabji बनाओगे तो आपकी जो सब्ज़ी है बिल्कुल हलवाई स्टाइल शादी ब्याह जैसी बनेगी। तो 1 से 2 मिनट तक हम ढककर पकाएंगे सब्ज़ी को। देखिए फ्रेंड्स, हमारी जो सब्ज़ी है वो अच्छी तरह से अब पक चुकी है। तो अभी हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा Hara dhaniya. तो Hara dhaniya आपने सब्ज़ी में ज़रूर डालना है, क्योंकि Hara dhaniya डालने से सब्ज़ी का जो कलर है वो बहुत ही अच्छा दिखाई देता है और सब्ज़ी दिखने में भी अच्छी लगती है। तो अच्छे तरह से इसे सब्ज़ी में मिक्स कर देंगे।
आप देख सकते हो फ्रेंड्स, हमारी जो सब्ज़ी है वो कितनी अच्छी बनकर तैयार हो चुकी है। तो अच्छी तरह से हमारी सब्ज़ी पक चुकी है। तो अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। हमारी सब्ज़ी जो है हलवाई स्टाइल Aloo Gobhi ki sabji हमारी बिल्कुल खाने के लिए तैयार है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thanks for watching.